मॉडल पेपर का आगे हमारा पांचवा प्रश्न है कि यदि बहुपद छः एक्स स्क्वेयर माइनस तीन माइनस सात एक्स के शून्यक तीन बटा दो और माइनस एक बटा तीन है तो शून्यकों एवं गुणांकों में संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो हमें दिया गया जो बहुपद है वो है छः एक्स स्क्वेयर माइनस तीन माइनस सात एक्स। तो इसे हम a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में लिखते हैं। तो एक्स वाली राशि जो है वो बीच में आनी चाहिए। तो इसका सही रूप बन जाएगा छः एक्स स्क्वेयर माइनस सात एक्स माइनस तीन। अब यदि इन दोनों बहुपदों की आपस में तुलना करें तो एक्स स्क्वेयर का गुणांक होता है ए, यहाँ पर है छः, तो इससे ए का मान हो गया छः। एक्स का गुणांक होता है बी, तो यहाँ पर है माइनस सात, तो बी का मान हो गया माइनस सात, और अचर राशि सी वो हो गया माइनस तीन। अब हमें शून्यकों का योग और गुणांकों में संबंध सिद्ध करना है। शून्यकों का योग और शून्यकों के गुणा का उसके गुणांकों से संबंध सिद्ध करना है। तो इसके शून्यक हमें जो दे रखे हैं, एक तो इसका हो गया अल्फा का मान तो हो गया तीन बटा दो और बीटा का मान हो गया माइनस एक बटा तीन। अब देखो शून्यकों का योग किसके बराबर होता है, शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा तीन बटा दो और माइनस एक बटा तीन का जोड़, दोनों का हर जो है वो दो और तीन अलग अलग है, तो इनका एलसीएम दोनों के गुणा के बराबर बनेगा। तीन गुणा दो हो गया छः, दो का भाग करें छः में तीन पर जाएगा, तीन तीन हो गया नौ, प्लस और माइनस हो गया माइनस, तीन का भाग करें छः में दो पर जाएगा, दो गुणा एक हो गया दो, तो ये बच गया हमारे पास में सात बटा छः। और वैसे जो अगर हम गुणांकों से निकालें तो शून्यकों का जो योग होता है वो होता है माइनस बी बटा ए के बराबर। तो माइनस बी का मान है माइनस सात, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस सात, ए का मान है छः, माइनस माइनस प्लस हो गया सात बटा छः, यानी शून्यकों का योग जो है वो तो गुणांकों से संबंधित हो गया। अब हम इनका गुणा सत्यापित करते हैं। शून्यकों का गुणा अल्फा गुणा बीटा, अल्फा का मान हमारे पास में है तीन बटा दो और माइनस एक बटा तीन, तीन से तीन कट गया तो ये आ गया माइनस एक बटा दो। अब शून्यकों का गुणा जो होता है वो गुणांकों में किससे संबंधित होता है, सी बटा ए के बराबर। सी का मान हमारे पास में है माइनस का तीन और ए का मान छः, तीन से छः कट गया दो पर, तो ये आ गया माइनस एक बटा दो। तो ये देख सकते हैं आप दोनों मान बराबर है। तो समीकरण एक और दो से स्पष्ट है। तो समीकरण एक व दो से स्पष्ट है कि बहुपद छः एक्स स्क्वेयर माइनस तीन माइनस सात एक्स के शून्यकों एवं गुणांकों में संबंध सत्य है। यही हमें सिद्ध करना था। आगे हमारा छठा प्रश्न है कि समीकरण निकाय x माइनस वाई प्लस एक बराबर जीरो और तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर जीरो को हल कीजिए। तो हमारी जो पहली समीकरण है वो ये है कि x माइनस वाई प्लस एक बराबर जीरो। तो इसमें हम अचर राशि का कर लेते हैं पक्षांतरण, प्लस का एक इधर आके हो गया माइनस का एक। और दूसरी समीकरण हमें दे रखी है तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर जीरो। तो इसमें भी हम बारह का कर देंगे पक्षांतरण, तो तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर हो गया बारह। इसको हल करने के लिए हम विलोपन विधि का प्रयोग करेंगे। तो आप देखिए कि यहाँ पर y का गुणांक एक है और यहाँ पर है दो। अगर पहली समीकरण को हम दो से गुणा कर दें तो y के गुणांक बराबर बन जाएंगे और जोड़ने पर y cut जाएगा। और यदि हम x के गुणांक बराबर करें तो पहली समीकरण को हमें तीन से गुणा करना होगा और बाद में घटाना पड़ेगा, क्योंकि दोनों प्लस में आएंगे, घटाने पर ये कट जाएंगे। तो हम y वाले गुणांक बराबर करते हैं, तो समीकरण एक को दो से गुणा करते हैं। समीकरण एक को दो से गुणा करने पर दो एक्स माइनस दो वाई बराबर माइनस दो। अब समीकरण एक जो है वो समीकरण तीन में बदल गई, तो अब हम दो और तीन को हल करेंगे। दोनों में देखो y का गुणांक प्लस का दो माइनस का दो, अगर दोनों का जोड़ कर दें तो y कट जाएगा। तो समीकरण दो और तीन को जोड़ने पर, समीकरण दो और तीन को जोड़ने पर समीकरण दो हमारी है तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर बारह। और समीकरण तीन हमारी है दो एक्स माइनस दो वाई बराबर माइनस दो। जोड़ करेंगे तो कोई चिन्ह नहीं बदलना, वाई दो वाई से माइनस दो वाई कट गया, ये हो गया पाँच एक्स। बारह में दो घटाएँ दस बच गया, तो एक्स का मान हो गया दस बटा पाँच बराबर दो। अभी x का मान हमारे पास में दो आ गया, तो इसे आप समीकरण एक में या दो में तीन में किसी में भी रख के निकाल सकते हो। आप कौन सी में रखोगे जिसके गुणांक छोटे होंगे, तो छोटे तो एक के हैं, इसलिए हम x बराबर दो समीकरण एक में रखेंगे। X का मान रख देंगे यहाँ पर दो, तो ये बन जाएगा दो, x की जगह दो आ गया, माइनस वाई बराबर माइनस एक, तो दो माइनस वाई बराबर माइनस एक, तो माइनस वाई बराबर हो जाएगा माइनस का एक और प्लस का दो इधर आके हो गया माइनस का दो, तो माइनस वाई बराबर माइनस तीन माइनस एक और दो जोड़ेंगे तो माइनस का तीन बन गया, माइनस से माइनस कट जाएगा, वाई का मान हो गया तीन। तो इस प्रकार से x का मान तो हमारे पास में आ गया दो और y का मान आ गया तीन। अब इनकी जांच करने के लिए आप इन्हें समीकरण में दोबारा से रख के चेक कर सकते हो। अगर हम यहाँ पर x का मान दो रखें और y का मान रखें तीन, दो में घटाएंगे तीन तो बचेगा माइनस का एक, और यहाँ रखें x का मान दो तो ये बन गया छः, y का मान तीन रखें तो बन गया छः, छः और छः मिलाने पे बन गया बारह। दोनों समीकरण इससे संतुष्ट हो रही है, इसलिए हमारा आंसर जो है वो सही है।